मॉन्स्टर के एपिसोड 2 में स्वागत है आप सभी का और इस एपिसोड का नाम है प्री। इस एपिसोड की स्टार्टिंग होती है यही दो भाइयों से जो कि अपने मॉम डैड का खून कर चुके होते हैं। एंड then ये लोग जो हैं पुलिस वालों को झूठी कहानी बता के बताते हैं कि हमने देखा कि हमारे मॉम डैड जो हैं वो लेटे हुए हैं फर्श पे। एंड then यहाँ पे पुलिस वाले जो हैं इनको ले जाते हैं और इनसे पूछताछ करने की कोशिश करते हैं। फिर पुलिस वाले जो हैं सारी फोटोज एंड सारे सबूत जो इन्हें मिले थे वो उठा लेते हैं। एंड then यहाँ पे होता यह है जो एरिक है वो पुलिस वालों को सारी बातें बता रहा होता है। तभी उसके बाद लायल की बारी आती है और लायल भी पुलिस वालों को बताता है कि पता नहीं हमारे साथ ये क्या हो गया, हम जब आए मूवीज और बाहर घूम के तो देखा कि हमारे मॉम डैड जो हैं वो मारे जा चुके हैं। एंड then ये दोनों भाई जो हैं वापस से आ जाते हैं। इधर पुलिस वाले परेशान है क्योंकि इनको एक भी सबूत नहीं मिला होता है। एंड then यहाँ पे ये लोग जो हैं वो आ जाते हैं अपने घर पे। तभी देखते हैं कि इनकी जो कार है जिसमें इन्होंने वो शॉर्ट बंदूक रखी थी वो कार चेकिंग हो रही है। एंड then ये लोग जाते हैं चेक करने के लिए, पर पुलिस वाले इन्हें चेक नहीं करने दे रहे होते हैं। इधर दिखाया जाता है ये लोग देख रहे होते हैं कि पुलिस वाले क्या क्या कर रहे हैं। एंड then तभी यहाँ पे जो लायल है वो जाता है उसी कार के पास और जाके देखता है कि उस कार के पास अब कोई नहीं है। एंड then वो जाके अपना टेनिस बैग निकालता है और उसमें जो गन के शेल्स और बुलेट्स थी वो ले जाता है घर में ताकि पुलिस वालों को शक ना हो। और पुलिस वालों ने वो कार खोली नहीं थी। इधर दिखाया जाता है एरिक और लायल जो है बहुत ज्यादा अमीर हो गए थे क्योंकि इनके मॉम डैड के मरने के बाद जो सारी वसीयत थी इनकी हो जानी थी। पर ये लोग बहुत परेशान करते थे अपने मॉम डैड को, इसलिए इसके फादर ने बोला था कि हम ये वसीयत जो है तुम्हारे नाम बिल्कुल नहीं करेंगे। एंड इस वजह से ये लोग टेंशन में थे कि क्या हमें वसीयत मिली भी है या नहीं। एंड then ये लोग जाते हैं एक आदमी से मिलने जो कि मैनेजर होता है इसके पापा का, और वो बोलता है कि देखिए आप लोग सिर्फ थोड़ा बहुत खर्चा कर सकते हैं क्योंकि आपके सिर्फ क्रेडिट कार्ड ऑन हैं और जाइए आप लोग शॉपिंग भी कर सकते हैं। Then ये लोग जो हैं वो बोलते हैं कि हमें वसीयत कब पढ़ने को मिलेगी। एंड वो मैनेजर बोलता है कि अभी थोड़े दिन रुक जाइए। इसके बाद दिखाया जाता है इन्हीं दो भाइयों को जो कि बहुत ज्यादा मजे कर रहे होते हैं और फिर एरिक और लायल जो है करीब आ जाते हैं, यानी कि इन दोनों भाइयों को एक दूसरे से ही प्यार था। और फिर एरिक और लायल की किस्सी हो जाती है। इधर दिखाया जाता है ये लोग बहुत ज्यादा खुश हैं और बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। ये तरह तरह की घड़ियां, रोलेक्स और डिजाइनर कपड़े, पार्टी, ये बहुत सारी चीजें करते हैं। और तभी दिखाया जाता है पुलिस वालों को 2 महीने से कोई भी सबूत नहीं मिला है और जो शहर के लोग हैं अब डर रहे हैं कि हमारे साथ कुछ ऐसा ना हो जाए। एंड वो लोग सिक्योरिटी गार्ड्स, बहुत सारी गन्स और पता नहीं क्या क्या रखने लग गए हैं। और पुलिस वाले बोलते हैं कि जल्दी से हमें इस केस को सॉल्व करना पड़ेगा। इधर दिखाया जाता है वापस से एरिक और लायल को जो कि पहुंचते हैं उसी मैनेजर के पास और कहते हैं कि हमें वसीयत चाहिए। पर वो मैनेजर कहता है कि आप लोगों ने खर्चा बहुत ज्यादा ही कर लिया है, इसलिए आप लोगों को खर्चा अब कम करना पड़ेगा। इधर दिखाया जाता है एरिक और लायल जो है वो डिसाइड करते हैं कि क्यों ना हम पापा की तिजोरी जो है वो तोड़ दें। एंड जब ये लोग घर पे आते हैं तब एरिक समझाता है कि हम ये तिजोरी नहीं तोड़ सकते बिना वकील के पूछे हुए। और फिर ये लोग जाते हैं एक वकील के पास। एरिक जो है उसके फ्रेंड के फादर जो है वो वकील है। एंड then जब वो उससे पूछता है कि क्या हम ये तिजोरी तोड़ सकते हैं, तब वो कहते हैं कि नहीं, हमें तुम्हारे जो अदर रिश्तेदार हैं उनसे पूछना पड़ेगा, तभी मैं ये तिजोरी जो है वो खोल सकता हूं, और तुम्हारे अंकल जो है कल सुबह आते ही होंगे, तो तुम कल सुबह तक रुक जाओ। फिर होता ये है एरिक और लायल के जो अंकल है वो आ जाते हैं और जब वो तिजोरी का ताला टूटता है तो लायल जाता है चेक करने पर उसमें तो वसीयत होती ही नहीं है और इस वजह से जो लायल है वो परेशान हो जाता है और यहाँ पे एरिक भी। तभी होता ये है, दिखाया जाता है एक मैड को। अब मैड जो है वो एक पेपर लेके आती है, तब दिखाया जाता है लायल वो पेपर पढ़ता है और उसमें सारी वसीयत एरिक और लायल के नाम होती है। ये दोनों भाई बहुत ज्यादा ही खुश हो जाते हैं और इसके बाद ये लोग काफी ज्यादा एंजॉय करने लग जाते हैं। और फिर ये लोग सोचते हैं कि हम अपने बिजनेस को बढ़ाएं, एक कंपार्टमेंट खरीदें और बहुत सारी चीजें करें। और ऐसा करते करते इन्हें 2 महीने बीत जाते हैं। अब ये लोग डिसाइड करते हैं कि हम उस डॉक्टर को मारे या नहीं मारे। एंड then यहाँ पे लायल सोचता है कि हमें उस डॉक्टर से अब मिलते ही रहना पड़ेगा क्योंकि हमें भरोसा नहीं करना चाहिए किसी पे भी। और फिर ये दोनों भाई डिसाइड कर लेते हैं कि ठीक है, हम उसे मारेंगे नहीं, हम उससे मिलते रहेंगे और उससे सेशंस करवाते रहेंगे। इधर जो डॉक्टर है वो आता है अपनी दूसरी महबूबा के घर, जिसको बुलाया था उसने हॉस्पिटल में, ताकि वो गवाही दे सके। अब वो जो महिला है वो डरी हुई रहती है और कहती है कि कहीं वो लोग मेरे को ना मार दे, तो तुम ऐसा करो कि मैं तुम्हारे घर चल लेती हूँ। और फिर ये डॉक्टर जो है अपनी फ्रेंड को घर ले जाता है। दरअसल ये डॉक्टर प्यार करता है अपनी फ्रेंड से। इधर दिखाया जाता है पुलिस वालों को अभी भी कोई भी सबूत नहीं मिला। एंड then ये लोग मिले हुए सबूतों से पता लगाने की कोशिश करते हैं कि या तो इनको माफिया ने मार दिया है या फिर इन दोनों के फादर हैं वो गलत काम करते हैं, इस वजह से दूसरी गैंग के लोगों ने इन्हें मार दिया है, या इनको इनके बेटों ने ही मार दिया है। अब यहाँ पे दूसरा पुलिस ऑफिसर कहता है नहीं नहीं नहीं, आप ऐसा नहीं कह सकते, ये बच्चे हैं भाई, बच्चे ऐसा नहीं कर सकते बिल्कुल भी। और then दिखाया जाता है कि एरिक का एक फ्रेंड जो है वो आता है पुलिस वालों से मिलने। इधर दिखाया जाता है एरिक और लायल जो है डॉक्टर के पास पहुंचते हैं और फिर डॉक्टर कहता है कि देखो मैं चाहता हूं कि हमारे सारे सेशंस जो हैं वो रिकॉर्ड हों। और फिर लायल चिल्लाता है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। तब डॉक्टर कहता है कि देखो ऐसा तो करना ही पड़ेगा वरना मैं पुलिस में जा रहा हूं। और फिर लायल बोलता है हमें धमकी दे रहे हो। Then doctor बोलता है देखो मेरे पर भरोसा रखो और मैं विश्वास दिलाता हूं कि मैं पुलिस वालों को कुछ भी नहीं बताऊंगा। इधर दिखाया जाता है कहानी शिफ्ट हो जाती है एरिक के दोस्त पे। एरिक का दोस्त जो है वो कहता है कि एरिक जो है वो मेरे साथ एक drama लिख रहा था जिसमें उसने एक मूवी से रिलेट करके drama लिखा था जिसमें एक बहुत बड़ा अमीर बिजनेसमैन का बेटा रहता है, वो अपने फादर को मार देता है एंड ये प्ले हम लिखने वाले थे। अब यहाँ पे पुलिस वाले बोलते हैं कि तुम्हें हम भेजेंगे एक जगह पे और तुम्हें जैसा बोलेंगे वैसा ही करना है। फिर एरिक से मिलने उसका दोस्त जाता है और उससे सच उगलवाने की कोशिश करता है, पर यहाँ पे एरिक जो है साफ साफ मना कर देता है कि नहीं भाई हमने कुछ नहीं किया है और बार बार उस बात को मत छेड़े। और यहाँ पे एरिक जो है उस पार्टी से चला जाता है। इसके बाद दिखाया जाता है पुलिस वाले अफसोस करते कि हट फट्टू कहीं का, एक भी चीज सही नहीं की। अब दिखाया जाता है यहाँ पे एरिक और लायल को। एरिक और लायल जो है वो बात कर ही रहे होते हैं उस डॉक्टर से, तभी वो बार बार एक ही सवाल पूछता है कि बताओ माता पिता को तुमने कैसे मारा, क्यों मारा, कैसे मारा, क्यों मारा। इस वजह से अब लायल परेशान हो जाता है और कहता है कि हमें तुमसे सेशंस लेने की कोई जरूरत नहीं है और अब मैं यहाँ से जा रहा हूं। इधर दिखाया जाता है उसी डॉक्टर की फ्रेंड को जो उस डॉक्टर की बच्ची के पास आके कहती है कि देखो अगर मैंने तुम्हारी मॉम की जगह ले ली ना तो मैं एक अच्छी माँ बनूंगी। तभी वो डॉक्टर जो है वो आता है और उसको घर से बाहर निकाल देता है और कहता है कि तुम मेरे घर में रहने लायक नहीं हो और तुम मेरी फैमिली को टॉर्चर कर रही हो। तभी दिखाया जाता है उसकी फ्रेंड जो है वो पहुंच जाती है पुलिस स्टेशन में और सारी सच्चाई बता देती है कि एक टेप रिकॉर्डिंग है जो कि एक डॉक्टर के घर मिलेगी और जिस केस पे आप लोग काम कर रहे हैं उस केस में आप लोगों की मदद करेगी। और ये जो एपिसोड है वो यहीं खत्म हो जाता है। तो भैया ये दोनों भाई हिरासत में आएंगे या नहीं आएंगे नेक्स्ट एपिसोड में पता चलेगा। नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए आपको चैनल करना पड़ेगा सब्सक्राइब, और स्टोरी इंटरेस्टिंग लगे तो कमेंट करके बताओ, और साथ साथ ये एक रियल स्टोरी है तो आप लोगों को बहुत ज्यादा रिलेट करेगी। तब तक प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, क्लिक करो, एंजॉय करो।